Hello guys, welcome you all in Unacademy. My name is Prashant, your G educator. तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे आज के सेशन में। I hope कि आपको मेरी आवाज वगैरह क्लियर आ रही होगी। तो दोस्तों आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो हम करने वाले हैं वीकली एम सी क्यू, यानी जो भी हमने प्रीवियस वीक में जो भी हमने करंट अफेयर डिस्कस करी है उनके टोटल एम सी क्यू आज हम यहाँ पर करेंगे, जिससे हमारा जो रिवीजन है करंट अफेयर्स का वो हो जाएगा। तो दोस्तों रिवाइज करना ही बहुत जरूरी है। हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं, जो इंपॉर्टेंट खबरें हैं वो पढ़ लेते हैं, और उन इंपॉर्टेंट खबरों में बहुत सारे नाम होते हैं और कई बार हमें नाम एक बार में याद नहीं होते हैं, कुछ फिगर होते हैं, कुछ नाम होते हैं। तो आपको दोस्तों रिवीजन करना बहुत जरूरी है। करंट अफेयर्स जो है वो रिवीजन मांगता है, आपको बस रिवीजन देना, कंसिस्टेंट रहना, टाइम देना, और आप वहां पर थर्टी फाइव प्लस स्कोर करके आओगे। ठीक है, तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। तो सबसे पहले तो दोस्तों आप इस सेशन को शेयर कर दीजिए अपने साथियों के साथ। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी आवाज़ क्लियर आ रही होगी। ठीक है, तो मेरी आवाज़ वगैरह सब क्लियर आ रही है। हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों अपना आज का सेशन, और आज हम करने वाले हैं तीस से लेके चार दिसंबर तक की जो करंट अफेयर्स है उसे। क्लियर है? चलिए let's begin guys. So guys, my name is Prashant, I am a faculty of general awareness. मुझे टेन प्लस इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है और दोस्तों ये एक्सपीरियंस आपके बहुत काम आने वाला है। गाइस यहाँ पर आपको छह महीने, बारह महीने और चौबीस महीने के कोर्सेज अवेलेबल हैं। आप छह महीने के लिए कोर्स परचेस कर सकते हो, बारह महीने के लिए ले सकते हो, चौबीस महीने के लिए ले सकते हो। और गाइस यहाँ पर आपको जो भी कोर्स मिलेगा उसमें आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। आपको ये रेफरल कोड यूज करना है पी आर एन टेन। आप इसे किसी भी कोर्स में अप्लाई कर सकते हो उस कोड को, और आपको वहां पर टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। गाइस यहाँ पर आपको सारी चीजें उपलब्ध कराई जा रही हैं जो आपको आपकी तैयारी के लिए चाहिए। तो it is a one stop platform जहां पर आपको वो सब कुछ प्रोवाइड कराया जाता है जो आपको आपकी मंजिल तक पहुंचा दे। ठीक है गाइस, यहाँ पर रेज हैंड की फैसिलिटी भी है। कोई डाउट है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है तो आप फैकल्टी से बात कर सकते हो और अपने डाउट को वहां सॉल्व कर सकते हो। गाइस देखिए यहाँ पर बहुत सारे strong line up line up batches चल रहे हैं, जैसे कि I B P S clerk prelims super practice batch है, विजय प्रैक्टिस बैच है, पायनियर रिवीजन बैच चल रहा है, और इसमें आपको सारी चीजें कराई जाएंगी जो आपको आपकी तैयारी के लिए चाहिए। तो आप दोस्तों अभी इस बैच को ज्वाइन करें और मेरा रेफरल कोड यूज कर लीजिएगा पी आर एन टेन, और आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। Good morning Aarohi, good morning, good morning Anuj. Guys यहाँ पर आपको ये जो कोर्सेज अवेलेबल हो रहे हैं इसमें आपको एडिशनल मंथ का सब्सक्रिप्शन भी मिलेगा। ठीक है, तो जैसे कि अगर आपने एक साल का कोर्स लिया तो आपको चार महीने का एडिशनल सब्सक्रिप्शन है, दो साल का कोर्स लिया तो आपको आठ महीने का एडिशनल सब्सक्रिप्शन है। तो ये आपको यहाँ पर एडिशनल सब्सक्रिप्शन भी दिलाएगा अगर आप यहाँ पर नौ दिसंबर तक कोर्स कोई परचेस कर लोगे। चलिए ओके, स्टार्ट करते हैं दोस्तों अपने आज के इंस्पिरेशनल कोट के साथ। आज का इंस्पिरेशनल कोट है हमारा, be a warrior not a worrier. तो दोस्तों सुबह की शुरुआत अच्छे पॉजिटिव कोट से ही होनी चाहिए।
Life is full of challenges, तो हमें उन चैलेंज से फाइट करने के लिए हमें एक अपना एक मोटिवेशन डोज भी लेना चाहिए, एक पॉजिटिव डोज, मोटिवेशन बोल लो या पॉजिटिव डोज बोल लो, वो लेनी चाहिए सुबह सुबह। और ये आज आपकी सुबह की पॉजिटिव डोज है, be a warrior not a worrier. तो आपको दोस्तों वॉरियर की तरीके डेली फाइट करना है, ना कि वॉरियर की तरीके डरना है, ठीक है। तो you have to fight every day and you have to face all the challenges. You have to if you want to achieve your goal then you have to work every day, ठीक है ना। तो दोस्तों इसी कोट के साथ हम अपने आज के सेशन की स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज का पहला सवाल क्या है। तो all set, let's crack it. देखिए, the Reserve Bank of India has recently increased the cap on promoters stake in private banks to dash percent of the paid up voting equity share capital of the bank. दोस्तों यहाँ पर अभी हाल ही में क्या हुआ है कि जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है उन्होंने क्या किया है, जो प्राइवेट बैंक से प्रमोटर्स होते हैं उनका स्टेक बढ़ा दिया है, उनका जो परसेंटेज पहले होता था उसे बढ़ा दिया है। तो बढ़ा के कितना कर दिया है ये आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन में है दोस्तों छब्बीस परसेंट, पंद्रह परसेंट, इक्कीस परसेंट, अठारह परसेंट या बीस परसेंट। तो come on guys, mark your answer, कितना परसेंटेज कर दिया गया। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यहाँ पर प्रतिशत जो है कितना बढ़ाया गया। तो अनुज का आंसर आ गया, वेरी गुड अनुज। तो अनुज ने यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब दिया है and the right answer is twenty six percent का है, ठीक है। तो क्या था कि पहले पंद्रह परसेंट हुआ करता था शेयर, जो प्रमोटर्स होते थे प्राइवेट बैंक के, जो प्रमोटर्स होते थे दोस्तों, ये जो प्रमोटर्स होते थे एक तरीके से बोल सकते हैं जो ओनर होते हैं, ठीक है। वो अगर बात करें प्राइवेट बैंक के जो होते थे तो ये रूल था कि वहां पर उनका जो स्टेक रहेगा वो पंद्रह परसेंट तक रहेगा, ठीक है, बैंक में। लेकिन अब इसे बढ़ा के दोस्तों पंद्रह परसेंट से बढ़ा के कितना कर दिया गया है, छब्बीस परसेंट कर दिया गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है बैंकिंग और एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस के सेक्शन में, तो इसे याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो छब्बीस परसेंट है गाइस। नेक्स्ट अगर देखें देखो यहाँ लिखा भी है पंद्रह परसेंट से बढ़ा के कितना कर दिया गया, छब्बीस परसेंट, ठीक है। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, Which state has emerged as the poorest state in India at all dimension in the inaugural National Multidimensional Poverty Index released by NITI Aayog? दोस्तों नीति आयोग ने एक रिपोर्ट जारी करी है multi dimensional poverty index. Multi dimensional poverty index क्या होगा कि वो हर चीज में गरीब है, हर चीज मतलब चाहे वो हेल्थ हो, चाहे वो वेल्थ हो, चाहे वो आपका अगर देखें तो नॉलेज, ठीक है, और रहने की व्यवस्था भी उनके पास ढंग की नहीं है, तो हर चीज में वो गरीब है, तो वो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी कहलाता है। और ये मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में दोस्तों टॉप किसने किया ये आपको बताना है।
टॉप मतलब कि सबसे, अगर बात करें पुअरेस्ट स्टेट कौन सा है, सबसे पुअरेस्ट स्टेट, सबसे जो खराब स्टेट है वो कौन सा है? आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब या झारखंड। तो यहाँ पर आरोही का आंसर आ गया है, विजय का भी आंसर आ गया। Very good Arohi, Vijay. The right answer is Bihar. तो बिहार ने दोस्तों सबसे पुअरेस्ट परफॉर्म किया है, यानी वहां पर मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी जो है वो ज्यादा है। बिहार में टैलेंट भी बहुत है, टैलेंट के साथ साथ वहां पर ये एक पार्ट भी आपको देखने को बहुत ज्यादा मिलेगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर बात करें इक्यावन नाइन, ठीक है, इक्यावन पॉइंट नाइन वन परसेंट जो पॉपुलेशन स्टेट की वो मल्टी डायमेंशनल पुअर है, मल्टी डायमेंशनली क्या है, पुअर है। और देखो दोस्तों जो uh, सबसे जो टॉप किया है, जो सबसे कम पुअर पॉपुलेशन है वो केरल में है, वो केरल में है, ठीक है, जो आपकी मल्टी डायमेंशनल पुअर है। फिर बिहार के बाद अगर बात करें दोस्तों झारखंड का नाम आता है, झारखंड यहाँ लिखा नहीं गया पर झारखंड सेकंड नंबर पर था और यू पी भी था। तो ये दोस्तों यहाँ पर ये आपके परसेंटेज दिए गए हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है the International Day of Solidarity with the Palestinian people of an U N organised day held every year. तो दोस्तों International Day of Solidarity with the Palestinian people is an U N organise, ये डे जो है कब मनाया जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। उनतीस नवंबर, छब्बीस नवंबर, सत्ताईस नवंबर, अट्ठाईस नवंबर या तीस नवंबर। तो गाइस कम ऑन आंसर करिए। तो International Day of Solidarity with the Palestine people, come on come on answer. दोस्तों आज ये नई बोतल आई है अनअकैडमी से, कैसी लग रही है? चलो दोस्तों <clears throat> दोस्तों यहाँ पर इसका जो सही जवाब है वो है आपका, विजय ने सही बताया, ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर, ठीक है। तो ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर को दोस्तों आपका ये डे ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। Who has been elected as the first woman president of the Indian Mountaineering Foundation? दोस्तों इंडियन माउंटेनियरिंग फाउंडेशन की पहली महिला प्रेसिडेंट किसे बनाया गया, ये आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन में है अरुणिमा सिन्हा, बचेंद्री पाल, प्रेमलता अग्रवाल, संतोष यादव या हर्षवंती बिष्ट। तो गाइस यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि इंडियन माउंटेनियरिंग फाउंडेशन की पहली महिला वुमेन प्रेसिडेंट कौन है, तो वो है आपकी हर्षवनी बिष्ट, ठीक है। ई ई इसका सही जवाब है, हर्षवनी बिष्ट, ठीक है। हर्षवंती, हर्षवंती है, हर्षवंती बिष्ट को दोस्तों यहाँ पर ये पहली महिला प्रेसिडेंट बनी है इंडियन माउंटेनियरिंग फाउंडेशन की दोस्तों। क्लियर है। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। देखो दोस्तों सवाल की अगर बात करें तो टोटल सेवेंटी फाइव क्वेश्चन है, ठीक है। पूरे वीक के हम यहाँ पे करंट अफेयर्स रिवाइज कर रहे हैं, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन है। तो मैं आपको एक मीडियम स्पीड पे चलूंगा, ठीक है। तो जहां पर आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन एक्स्ट्रा देनी होगी वो भी दे दूंगा, और साथ ही साथ हम अपने थोड़ी जो स्पीड है वो नॉर्मल रखेंगे।
तो who has been sworn in as the new prime minister of Czech Republic? दोस्तों किजेक रिपब्लिक के नए प्राइम मिनिस्टर भी हाल ही में किसे बनाया गया, ये आपसे पूछा जा रहा है। Vaclav Klaus, Milos Zeman, Andrej Babis, Peter Fiala या लिविया क्लोसोवा। तो गाइस आपको बताना है कि यहाँ पर अभी हाल ही में किजेक रिपब्लिक के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं। दोस्तों आपको अगर इसकी पीडीएफ चाहिए हो तो आप मेरा जो टेलीग्राम चैनल है एडुकेटर prashant nigam, एडुकेटर prashant nigam, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है गाइस, आप इसे फॉलो कर लोगे तो आपको मेरे सेशन के जो नोटिफिकेशंस हैं, जो पीडीएफ है वो मिल जाएंगे, क्योंकि मैं पूरी तरीके से General Awareness को कवर कर रहा हूँ and I am I I am I am providing a content that that will give you a thirty five plus on your G A, ठीक है। तो दोस्तों आप मुझे फॉलो कर सकते हो, मेरा टेलीग्राम चैनल है एडुकेटर prashant nigam, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखें तो इसका जो सही जवाब है वो है पीटर फियाला, ठीक है। पीटर फियाला जो है ये अभी हाल ही में किजेक रिपब्लिक के प्रधानमंत्री बने हैं। पीटर फियाला को किजेक रिपब्लिक का प्रधानमंत्री बनाया गया है, ठीक है, नाम याद रखिएगा। और ये जो वहां के प्राइम मिनिस्टर हैं वो पीटर फियाला हैं और किजेक रिपब्लिक के जो प्रेसिडेंट हैं वो मिलोस जेमन है, मिलो आ, मिलोस जेमन है। Okay Anuj, okay okay, thank you, ठीक है। तो अब अगला सवाल आपके सामने ये रहा, Indian Railway is constructing the tallest pier railway bridge of the world in Manipur, what is the height of the bridge? दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि जो ब्रिज अभी मणिपुर में बन रहा है, इंडियन रेलवे बना रही है, इसकी हाइट क्या है और ये वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट ब्रिज होगा। तो गाइस आपके सामने ऑप्शन है एक सौ इक्यावन मीटर, एक सौ इकतालीस मीटर, एक सौ इकतीस मीटर, एक सौ इक्कीस मीटर या एक सौ ग्यारह मीटर। तो come on guys, mark your answer, what will be the right answer. यहाँ पर जो ये ब्रिज बन रहा है मणिपुर पे, ये इंडियन रेलवे कंस्ट्रक्ट कर रही है और ये वर्ल्ड का हाईएस्ट ब्रिज होगा। इसकी हाइट क्या है गाइस? इसकी जो हाइट है वो है आपकी एक सौ इकतालीस मीटर। कितनी हाइट है? एक सौ इकतालीस मीटर हाइट है, ठीक है गाइस, ओके। चलिए ये इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, वेरी गुड आरोही। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, आरोही विजय, सबका जवाब सही है। Cherry blossom festival is celebrated in which of the following state? दोस्तों चेरी ब्लॉसम जो फेस्टिवल है ये आपका कब मनाया जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन में है मेघालय, तेलंगाना, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा या राजस्थान। तो गाइस चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल अभी हाल ही में मनाया गया, किस राज्य में मनाया गया चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल? तो दोस्तों चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल जो मनाया गया ये आपका मेघालय में मनाया गया। कहां पर मनाया गया दोस्तों? मेघालय में। देखिए, the three days Shillong cherry blossom festival was inaugurated by Chief Minister of Meghalaya Conrad K Sangma. दोस्तों मेघालय के चीफ मिनिस्टर कौन है? कोनार्ड से के संगमा, ठीक है। And ambassador of Japan to India Satoshi Suzuki. तो जो जापान के एम्बेसडर हैं सतोशी सुजुकी और मेघालय के सी एम जो है कोनार्ड के संगमा, इन लोगों ने दोस्तों ये इनॉग्रेट किया फेस्टिवल जिसका नाम है cherry blossom. Okay, very good Sahil.
Okay Anuj, Arohi, good. अगला सवाल आपके सामने दोस्तों ये रहा, according to Kantar Brand G India twenty twenty one report, which brand has emerged as the most most purposeful brand in India across technology category? तो दोस्तों मोस्ट पर्पसफुल ब्रांड जो है वो कंटार ब्रांड जी ने किसे यहाँ पर अंकित किया है, मतलब किसे यहाँ पर अगर बात करें बोला गया कि ये टॉप ब्रांड है, मोस्ट पर्पसफुल ब्रांड है। Tata tea, Swiggy, Amazon, Samsung या एशियन पेंट। तो guys the right answer is the right answer is Amazon. ठीक है, तो अमेजॉन को यहाँ पर मोस्ट पर्पसफुल ब्रांड यहाँ पर बताया गया है Kantar brand G Indian report के द्वारा। ठीक है, और अमेजॉन टॉप पर है, फिर एशियन पेंट है, then Tata T है। ओके चलिए, टाटा अगर बात करें <clears throat> second पर है, टॉप पर अगर बात करें अमेजॉन ही है। Then अगर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, Reserve Bank of India has impose a monetary penalty of rupees one crore on which bank for holding shares in the borrower companies of an amount exceeding thirty percent of the paid up share capital of those company. तो फिर से पढ़ लेता हूँ क्वेश्चन क्या है दोस्तों। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यहाँ पर अभी एक करोड़ की पेनल्टी लगाई है और ये पेनल्टी किस बैंक पर लगाई है ये पूछा जा रहा है, क्योंकि उस बैंक ने क्या किया है कि उसने जो बोरोवर था ना, जो उसका बोरोवर था जिसने उससे लोन लिया था, उसकी कंपनी में तीस परसेंट तीस प्रतिशत से ज्यादा शेयर एक्वायर कर लिए थे। तो इस वजह से दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने निम्नलिखित बैंक में पेनल्टी लगा दी। तो कौन से बैंक में पेनल्टी लगाई है? तो आरोही ने बिल्कुल सही बताया और अनुज का भी सही है। तो guys State Bank of India पर एक करोड़ रुपए की पेनल्टी लगाई है। क्यों लगाई है? क्योंकि एक बोरोवर कंपनी थी, एक बोरोवर कंपनी थी, एक कोई कंपनी थी जिसने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से बोरो किया था। अभी वो कंपनी का नाम रिवील नहीं किया इन्होंने। तो उस कंपनी में दोस्तों वहां पर थर्टी परसेंट प्लस जो शेयर्स है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ओन कर लिए थे। और ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की गाइडलाइन है कि कोई भी बैंक थर्टी परसेंट से ज्यादा जो शेयर्स है वो होल्ड नहीं कर सकता बोरोवर कंपनी में। तो यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ये जो है वायलेट किया, जिस वजह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक करोड़ की penalty State Bank of India पर लगा दी। ठीक है, बाकी अगर बात करें दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो हेडक्वार्टर है आप सभी को पता ही है मुंबई है। टैगलाइन क्या है? Bankers to every Indian. और इसके जो सी इसके जो चेयरमैन है, इसके जो दोस्तों चेयरमैन है वो कौन है? इसके जो चेयरमैन है वो है आपके दिनेश कुमार खारा। दिनेश कुमार खारा दोस्तों इसके क्या है? चेयरमैन है। ठीक है, चलो अगला सवाल दोस्तों आपके सामने ये रहा, which general insurance company has partnered with Tropogo for distribution of a drone insurance product? तो दोस्तों यहाँ पर निम्नलिखित में से किस इंश्योरेंस कंपनी ने यहाँ पर ट्रोपोगो के साथ पार्टनरशिप करी है for the distribution of drone insurance product? तो ड्रोन इंश्योरेंस जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा और यहाँ पर ट्रोपोगो ने किसके साथ पार्टनरशिप करी है पूछा जा रहा है। Come on guys, mark your answer.
Right, the right answer है D, Bajaj Allianz General Insurance. ठीक है, तो बजाज अलायंस जनरल इंश्योरेंस के साथ यहाँ पर टाई अप किया गया ट्रोपोगो ने, ठीक है, for a distribution of drone insurance product. तो यहाँ पर आरोही, अनुज और ठीक है, तो सही जवाब है। चलो अगला यहाँ पर देख लेते हैं, Who has been appointed as an independent non-executive director on the board of Hero MotoCorp? दोस्तों अभी हाल ही में हीरो मोटरकॉर्प के बोर्ड पर बोर्ड में एक independent non executive director appoint किए गए। तो निम्नलिखित में से किसे as a non executive director appoint किया गया, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो guys the right answer is Rajnish Kumar. तो रजनीश कुमार दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो फॉर्मर चेयरमैन थे और यहाँ पर इन्हें अपॉइंट किया गया है as a independent non executive director on the board of Hero MotoCorp. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, name India's first privately developed fully cryogenic rocket engine which has been successfully test fired by Skyroot Aerospace Hyderabad. दोस्तों एक प्राइवेट स्पेस एजेंसी है जिसका नाम है स्काईरूट एरोस्पेस। इसने पहला, अगर बात करें fully cryogenic rocket engine develop किया है। तो ये जो fully cryogenic rocket engine develop किया है इसका नाम क्या है, इसका नाम क्या है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो गाइस इसका नाम क्या है ये आपसे पूछा जा रहा है। कम ऑन, सब लोग आंसर करेंगे। जो ये प्राइवेट कंपनी है स्काईरूट एरोस्पेस, इसने जो पहला private cryogenic rocket engine develop किया है उसका नाम है धवन वन। क्या नाम है दोस्तों? धवन वन। बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या नाम है? धवन वन। तो धवन वन को जो डेवलप किया है वो आपका स्काईरूट एरोस्पेस ने किया है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, who among the following has released a book titled Bangladesh Liberation at the rate fifty years Bijoy with Synergy India Pakistan War nineteen seventy one. तो दोस्तों यहाँ पर ये जो बुक है वो किसने रिलीज करी है ये आपसे पूछा जा रहा है। Bangladesh Liberation at the rate fifty years Bijoy with Synergy India Pakistan War nineteen seventy one. तो गाइस ये जो बुक है किसने रिलीज करी है? The book is release by guys Manoj Mukund Naravane. ठीक है, मनोज मुकुंद नारवाने जी ने दोस्तों ये बुक क्या करी है, रिलीज करी है आपकी Bangladesh Liberation at the rate fifty years Bijoy with Synergy India Pakistan War. तो आपको पता ही होगा दोस्तों इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ था नाइनटीन सेवेंटी वन में और ये दिसंबर के टाइम ही हुआ था। और आपको बता दूं अभी कल ही कल ही कल की परसों परसों की बात है कि चार दिसंबर को हमने इंडियन नेवी डे भी मनाया, इंडियन नेवी डे भी हमने ऑब्जर्व किया। और यहाँ पर इंडियन नेवी ने यहाँ पर ये एक तरीके से पचास साल पूरे हो गए हैं उस वॉर को, उसे भी सेलिब्रेट किया। चलिए अब अगला यहाँ पर देख लेते हैं दोस्तों, National Cadet Corps Day, N C C, ठीक है, आप लोगों ने एन सी सी के बारे में सुना होगा, शायद आप लोगों ने कभी अपने स्कूल में ज्वाइन भी किया हो। क्या आपको पता है कि एन सी सी जो डे है ये आपका कब सेलिब्रेट किया जाता है? नेशनल कैडेट कॉर्प डे जो है ये आपका कब सेलिब्रेट किया जाता है? थर्ड संडे ऑफ नवंबर, अट्ठाईस November, fourth Sunday of November, बाईस नवंबर या सेकंड संडे ऑफ नवंबर। तो guys the right answer will be, the right answer is fourth Sunday of November. ठीक है, फोर्थ संडे ऑफ नवंबर को दोस्तों यहाँ पर आपका एन सी सी डे ऑब्जर्व किया जाता है। तो हर साल फोर्थ संडे ऑफ नवंबर को ये डे ऑब्जर्व किया जाता है। और इस साल दोस्तों जो फोर्थ संडे है, इस साल जो फोर्थ संडे ऑफ नवंबर था वो आपका अट्ठाईस नवंबर था। ठीक है, अब देखो ऑप्शन में अट्ठाईस नवंबर भी था और फोर्थ संडे ऑफ नवंबर भी था, तो ऑब्वियस सी बात है फोर्थ संडे ऑफ नवंबर को ही टिक लगाओगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा है, पूछा गया National Cadet Corps Day is celebrated every year, every year, ठीक है, हर साल। अब इस साल अट्ठाईस नवंबर को पड़ गया आपका फोर्थ संडे ऑफ नवंबर, अगले साल मान लो उनतीस को पड़ जाए, तीस को पड़ जाए, ठीक है, फोर्थ संडे, तो कुछ भी हो सकता है। लेकिन वही बात है कि डे, डेट बदल सकती है, बट जो एक पर्टिकुलर जो इवेंट रखा है वो आपको वही रहेगा कि फोर्थ संडे ऑफ नवंबर को ही मनाया जाता है। चलिए अगला यहाँ पर क्वेश्चन है दोस्तों, World Health Organization has classified the new COVID variant B dot one dot five two nine. तो आप हम सभी को पता है कि अभी हाल ही में एक नया वेरिएंट आ गया है जो साउथ अफ्रीका से आया है और ये इंडिया में भी धीरे धीरे फैलता जा रहा है। अभी बहुत सारे केसेस हमें देखने को मिले हैं जो इसके इंडिया में आ गए हैं। तो ये कौन सा वायरस है ये आपसे पूछा जा रहा है, माइक्रो, डेल्टा थ्री, माइक्रॉन, बाइक्रॉन या ओमिक्रॉन। तो गाइस बताइए ये कौन सा वायरस है? I hope आप सभी को पता होगा, ओमिक्रॉन है, ठीक है, ओमिक्रॉन है, ठीक है। विजय ने बिल्कुल सही दिया, very good Vijay, Aarohi very good, ठीक है। अगला देख लो, the first ever Aharbal festival has been held in which state U T to promote tourism. दोस्तों अहारबल फेस्टिवल जो है, एक अहारबल फेस्टिवल मनाया जाता है। ये जो अहारबल फेस्टिवल मनाया जा रहा है ये आपका कहाँ पर मनाया जा रहा है और ये पहली बार मनाया जा रहा है टू प्रमोट टूरिज्म, टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए ये अहारबल फेस्टिवल पहली बार कहाँ मनाया जा रहा है? तो दोस्तों ये जो हार्बल फेस्टिवल मनाया जा रहा है ये आपका जम्मू एंड कश्मीर में मनाया जा रहा है। कहाँ पर? जम्मू एंड कश्मीर में। तो Kulgam district administration and department of tourism Jammu and Kashmir organize the first ever Aharbal festival at Kulgam, Jammu and Kashmir to promote tourism in Kashmir, particularly at the Aharbal waterfall. ठीक है, आप सभी को पता ही होगा कि जम्मू एंड कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं कौन है? जम्मू एंड कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो आपके मनोज सिन्हा जी। ठीक है, मनोज सिन्हा जो हैं ये आपके लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं जम्मू एंड कश्मीर के। चलिए अगला क्वेश्चन है, which bank has launch India's first credit card made from recycled P V C plastic. यहां पर आपसे पूछा जा रहा है इंडिया का, इंडिया का दोस्तों पहला, दोस्तों अभी हमने इस यहाँ पर जो भी हम सेशन कर रहे हैं इसमें हम जो भी पहली वाली न्यूज देख रहे हैं ना, पहली मतलब कि किसी ने कोई चीज पहली लॉन्च करी, जैसे कि जो इंडियन माउंटेनियरिंग फाउंडेशन थी उसकी पहली जो प्रेसिडेंट बनी थी वो हमने डिस्कस किया था, ठीक है। और ये अभी फर्स्ट एवर यहाँ पर फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया आहरवल, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो जो पहली चीज हो जाती है वो इंपॉर्टेंट होती है। तो India first credit card made from recycle P V C plastic, ये किसने डेवलप किया ये पूछा जा रहा है। तो गाइस ये जो डेवलप किया है वो एच एस बी सी बैंक ने किया है, ठीक है। किसने किया? एच एस बी सी बैंक ने। देखो लिखा भी है, H S B C India launch India's first credit card made from recycled P V C. अब पी वी सी का फुल फॉर्म क्या है ये देख लो, पूछा जा सकता है, तो अब करंट अफेयर में है तो हम पढ़ ही ले रहे हैं। तो polyvinyl chloride plastic, the card have been introduced in partnership with gold with global card manufacturer IDEMIA to gradually eliminate single use of plastic, single use of P V C plastic, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों रिसाइकिल प्लास्टिक का यहाँ पर यूज किया गया है इस क्रेडिट कार्ड को बनाने में। आ, अब आप दोस्तों आपको पता ही होगा कि एच एस बी सी का फुल फॉर्म क्या है। एच एस बी सी एक बैंक है और एच एस बी सी बैंक का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? Hong Kong Shanghai, Hong Kong Shanghai bank, Hong Kong Shanghai bank of bank of Hong Kong Shanghai bank corporation, ठीक है। ऑफ नहीं है, ऑफ नहीं है, ठीक है। अब आपको दोस्तों ये बताना है कि Hong Kong Shanghai bank corporation का हेडक्वार्टर कहां पर है। कोई बता सकता है Hong Kong Shanghai bank corporation का हेडक्वार्टर कहां पर है? दोस्तों मैं बता देता हूं कि यहाँ पर Hong Kong Shanghai bank of corporation related कुछ फैक्ट आपको, जैसे कि अगर बात करें Hong Kong Shanghai bank of bank corporation जो है, यानी एच एस बी सी बैंक जो है, ये दोस्तों पहला बैंक था, ये पहला बैंक था जिसने भारत में, जिसने दोस्तों भारत में ए टी एम को इंट्रोड्यूस किया था। तो आज जो हम घर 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 बोल रहे हैं, हर जगह जो हम ए टी एम देख रहे हैं, ऑटोमेटेड टेलर मशीन देख रहे हैं, वो एच एस बी सी ने इंट्रोड्यूस की थी सबसे पहले भारत में। और कब इंट्रोड्यूस की थी? नाइनटीन एटी सेवन में। तो दोस्तों इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? एच एस बी सी बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो दोस्तों कहाँ पर है? लंदन में है। कहाँ पर है दोस्तों? लंदन में इसका हेडक्वार्टर है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। एच एस बी सी बैंक, ये तो एच एस बी सी इंडिया का तो हेडक्वार्टर मुंबई में है, तो ये एच एस बी सी इंडिया का तो हेडक्वार्टर मुंबई में है, लेकिन हम बात कर रहे हैं जो मेन एच एस बी सी है वो आपकी कहाँ पर है, वो आपका उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है दोस्तों? लंदन में है। तो याद रखिएगा ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में क्वेश्चन आता भी है कि एच एस बी सी का जो हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो इसका हेडक्वार्टर लंदन में है। और ये पहला बैंक था जिसने भारत में ए टी एम को इंट्रोड्यूस किया था नाइनटीन एटी सेवन में, ठीक है। तो एच एस बी सी बैंक ये इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, which country which country Which countries Ahmed Nasser Al Raisi has been elected as the president of International Criminal Police Organisation. दोस्तों इंटरपोल के यहाँ पर अभी हाल ही में प्रेसिडेंट बनाए गए हैं और ये अहमद नासिर अल राइजी को इसका प्रेसिडेंट बनाया गया। तो अहमद नासिर अल राइजी किस कंट्री से बिलोंग करते हैं ये आपसे पूछा जा रहा है। ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं दोस्तों ये आपसे पूछा जा रहा है, ये इंपॉर्टेंट है, बताइए ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं। तो गाइस ये जो बिलोंग करते हैं वो करते हैं आपके यू ए ई से। किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? यू ए ई से बिलोंग करते हैं अहमद नासिर अल राइजी। अहमद नासिर अल राइजी को दोस्तों चार साल के लिए इंटरपोल का प्रेसिडेंट बनाया गया। ये यू ए ई से बिलोंग करते हैं और ये नवासी इंटरपोल जनरल असेंबली मीटिंग में इन्हें बनाया गया। इन इस्तानबुल टर्की में ये मीटिंग हुई थी। अगला क्वेश्चन है guys, who among the following has been appointed as chairman of Central Board of Indirect Tax and Custom. दोस्तों अभी हाल ही में Central Board of Indirect Tax और कस्टम के जो चेयरमैन है वो किसे बनाया गया? ऑप्शन में M Ajit Kumar, Vivek Johri, P C Modi, T V Narendran या जे बी मोहपात्रा। तो दोस्तों किसे बनाया गया है सी बी आई सी का, Central Board of Indirect Tax and Custom का चेयरमैन, ये आपको बताना है गाइस। तो come on mark your answer. तो guys the right answer is Vivek Johri. तो विवेक जोहरी जी को दोस्तों यहाँ पर Central Board of Indirect Tax and Custom का चेयरमैन बनाया गया। किसे बनाया गया दोस्तों? विवेक जोहरी। ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी हाल ही में कुछ दिनों पहले दोस्तों Central Board of Direct Tax C B D T, Central Board of Direct Tax के जो चेयरमैन बनाए गए थे वो जे बी मोहपात्रा को बनाए गए थे, जे बी मोहपात्रा को। एक्सक्यूज मी। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये जो सी बी आई सी है, ये जो सी बी आई सी है ये आपका जो एडमिनिस्ट्रेट करता है वो आपका जी एस टी को एडमिनिस्ट्रेट करता है। तो भारत में एक इनडायरेक्ट टैक्स है, one nation one tax, goods and service tax. और ये जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स है दोस्तों इसके इसे जो एडमिनिस्ट्रेट करता है वो सी बी आई सी करता है। और जो आपका इनकम टैक्स होता है, जो कॉर्पोरेट टैक्स होता है, तो डायरेक्ट टैक्स की कैटेगरी अलग होती है, इनडायरेक्ट टैक्स की कैटेगरी अलग होती है। I hope आपको पता होगा। तो जो डायरेक्ट टैक्स होता है जैसे कि इनकम टैक्स है, इसे जो एडमिनिस्ट्रेट करता है वो सी बी डी टी करता है। और सी बी डी टी के चेयरमैन अभी हाल ही में बने थे जे बी मोहपात्रा। ठीक है, चलिए अगला सवाल आपके सामने ये रहा, Ring Wandering has won the Golden Peacock Award for best film in the fifty second International Film Festival of India. The movie Ring Wandering is of which of the following country? दोस्तों ये रिंग वॉन्डरिंग को भी हाल ही में हमारे क्या जो गोवा में इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हुआ है, दोस्तों आपको पता ही होगा कि हर साल गोवा में International Film Festival of India होता है। और ये दोस्तों फिफ्टी सेकेंड ये fifty second International Film Festival of India Goa में कंडक्ट किया गया। यहाँ पर दोस्तों रिंग वॉन्डरिंग को अवार्ड दिया गया और Golden Peacock Award for best film. तो बेस्ट फिल्म का जो अवार्ड दिया गया दोस्तों रिंग वॉन्डरिंग को दिया गया। रिंग वॉन्डरिंग किस कंट्री से बिलोंग करती है आपसे पूछा जा रहा है, किस कंट्री की मूवी है। तो यहाँ पर अगर बात करें दोस्तों रिंग वॉन्डरिंग जो है ये आपकी जापान की, ठीक है, चाइना में लगा दिया, जापान की, ठीक है, जापान की मूवी है। क्लियर है? चलो तो Golden Peacock Award for the best film Japanese film Ring Wandering, और ये बनाई किसने? मसाकाजू कानियोको ने, कानियोको ने, ठीक है। तो नाम याद रखिएगा कि रिंग वॉन्डरिंग और कहाँ की है ये मूवी जो है आपकी जापान की है, क्लियर। अगला क्वेश्चन है, who has won the best actor male award at the six BRICS film festival award. तो दोस्तों एक चीज बता दूं कि अभी गोवा में ही हमारा ये International Film Festival of India celebrate किया गया, साथ ही साथ गोवा में ही अगर बात करें इसी के साथ ही साथ six BRICS film festival award भी दिए गए हैं। तो ये जो six BRICS film festival award दिए गए हैं इसमें जो बेस्ट एक्टर हैं मेल में वो किसे दिया गया, बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया? पंकज त्रिपाठी, सूर्य शिवा कुमार, मनोज बाजपेयी, धनुष या राजकुमार राव। तो गाइस विजय बिल्कुल सही बताया आपने, ये जो अवार्ड दिया गया धनुष को दिया गया। धनुष जो रजनीकांत जी के दामाद हैं, और रज और ये जो धनुष को अवार्ड दिया गया दोस्तों, ये उनकी एक मूवी है असुरन, असुरन मूवी के लिए ये अवार्ड दिया गया धनुष को, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Who is the author of the book titled India Indian Innings: The Journey of Indian Cricket from nineteen forty seven? निम्नलिखित में से दोस्तों कौन से ऑथर हैं जिन्होंने ये बुक लिखी है Indian Innings: The Journey of Indian Cricket from nineteen forty seven? तो दोस्तों आपके सामने नाम है अयाज मेमन, संजय बारू, सी के गरियाली, रजनीश कुमार या वी वी एस लक्ष्मण। तो गाइस ये जो बुक लिखी है वो लिखी है अयाज मेमन ने, ठीक है। अयाज मेमन ने दोस्तों ये बुक लिखी है Indian Inning: The Journey of Indian Cricket from nineteen forty seven. Okay, तो वही बात है कि लास्ट सेवेंटी इयर्स में इंडियन क्रिकेट की क्या हिस्ट्री रही है और किस तरीके से इंडियन क्रिकेट एक हॉट हॉट टॉपिक रहता है आज की हमारी कंट्री में, तो वो उसकी जो जर्नी है वो यहाँ पर बताई गई है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Stephen Sondheim passes away recently, he was an. Stephen Sondheim नहीं रहे हैं दोस्तों, ये कौन थे ये आपसे पूछा जा रहा है। एनवायरमेंटलिस्ट थे, फैशन डिजाइनर थे, एक्टर थे, लिरिसिस्ट थे या क्लासिकल सिंगर थे? तो दोस्तों स्टीफन सॉन्डेम जो अब नहीं रहे हैं ये एक लिरिसिस्ट थे, ठीक है, ये एक लिरिसिस्ट थे। और ये अगर बात करें at the age of ninety one इनकी डेथ हो गई है इन कनेक्टिकट यू एस। ओके, तो ये बहुत बड़े राइटर और और मतलब बहुत बड़े कंपोजर और लिरिसिस्ट है दोस्तों स्टीफन जोशुआ, ठीक है। I hope ये क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, United Nation recognise Day of Remembrance for all victim of chemical warfare is held every year. दोस्तों दोस्तों यहाँ पर आपसे दोस्तों ये पूछा जा रहा है कि ये अभी हाल ही में यू एन ने एक डे ऑब्जर्व किया है, remembrance for all victim of chemical warfare. तो all victim for chemical war के लिए ये जो डे ऑब्जर्व किया गया है ये आपका कब मनाया जाता है ये पूछा जा रहा है।
तो ये आपको जवाब देना है दोस्तों, कब मनाया जाता है। ऑप्शन में है तीस नवंबर, उनतीस नवंबर, अट्ठाईस नवंबर, सत्ताईस नवंबर या छब्बीस नवंबर। So guys come on, mark your answer. कब मनाया जाता है आपका remembrance for all victim of chemical warfare is held every year? तो दोस्तों ये आपका तीस नवंबर को, ठीक है, तीस नवंबर को ये डे आपका हर साल मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, who has been who has become the first Indian to win Malaysian Open squash championship. तो दोस्तों अभी हाल ही में मलेशियन ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप हुई थी और ये जो मलेशियन ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप हुई है इसमें जो दोस्तों पहले भारतीय हैं वो कौन है जिन्होंने ये खिताब जीता है? पहले भारतीय कौन है जिन्होंने दोस्तों ये खिताब जीता है? आपके सामने ऑप्शन है महेश मांगुनकर, कुश कुमार, सौरभ घोषाल, विक्रम मल्होत्रा या हरिंदर पाल संधू। तो guys the right answer is Saurav Ghosal. Saurav Ghosal ने दोस्तों यहाँ पर ये मलेशियन ओपन जीता है, ठीक है, मलेशियन ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप जो जीता है वो सौरभ घोषाल ने जीता है और ये पहले भारतीय हैं, ये पहले भारतीय हैं दोस्तों जिन्होंने ये आपका मलेशियन ओपन चैंपियनशिप जीता है। तो इन्होंने एक तरीके से इतिहास रच दिया दोस्तों कि पहले भारतीय बने हैं जिन्होंने जो पहले स्क्वैश प्लेयर हैं जिन्होंने ये जीता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, who among the following won I P I India award for excellence in journalism twenty twenty. तो दोस्तों ये I P I India award for excellence in journalism किसे दिया गया? श्रीनिवासन जैन, रितिका चोपड़ा, मरियम अलावी, लक्ष्मी सुब्रमण्यन या भानु प्रकाश चंद्रा। तो दोस्तों ये जो अवार्ड दिया गया वो रितिका चोपड़ा को दिया गया। किसे दिया गया? रितिका चोपड़ा को। तो I P I India award for excellence in journalism twenty twenty had been awarded to Ritika Chopra of the Indian Express. तो रितिका चोपड़ा को दिया गया ये अवार्ड। ओके, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, L I C L I C has recently granted approval to L I C to hold nine point nine nine percent stake in which private bank. तो दोस्तों एल आई सी को यहाँ पर एल आई सी ने nine point nine nine percent जो शेयर्स है वो निम्नलिखित में से किस बैंक की होल्ड किस बैंक के ले लिए है, ठीक है, खरीद लिए एक तरीके से। तो यहाँ पर आईसी आईसी एल आई सी ने दोस्तों किस बैंक की nine point nine nine percent जो शेयर्स है वो होल्ड कर लिए है। तो आपके सामने ऑप्शन है Yes Bank, Dena Bank, I C I C I Bank, Kotak Mahindra Bank या एक्सिस बैंक। तो guys this news is also very important और ये आपका कोटक महिंद्रा बैंक के यहाँ पर एल आई सी ने nine point nine nine percent share ले लिया। तो दोस्तों जो भी banking and financial awareness news होती है ना वो तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो वो तो आपको बिल्कुल ही ध्यान से उसके फिगर और वो जो उसके आंसर है वो आपको ध्यान से देखने रहते हैं। तो कोटक महिंद्रा बैंक के यहाँ पर जो शेयर्स हैं वो एल आई सी ने अपने अंडर ले लिए हैं। क्लियर।
दोस्तों कोटक महिंद्रा बैंक के बारे में पता ही होगा कि इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है। इसका जो हेडक्वार्टर है दोस्तों मुंबई में है। इसकी जो टैगलाइन है वो क्या है? इसकी जो टैगलाइन है वो है आपकी let's make money simple, let's make money simple, ये दोस्तों इसकी टैगलाइन है। क्लियर है? तो I hope दोस्तों ये क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल। तो ये nine point nine nine percent जो शेयर्स है वो यहाँ पर एल आई सी ने कोटक महिंद्रा के अपने अंडर ले लिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, which country is soon going to get the world first floating city? तो वर्ल्ड की वर्ल्ड की पहली फ्लोटिंग सिटी कहां पर बन रही है? और ये फ्लोटिंग सिटी वो देश बना रहा है जिस देश में बाढ़ वगैरह या सुनामी वगैरह ज्यादा आती है, तो वो कौन सा देश है? ऑप्शन में South Korea, Japan, U S A, India या चाइना। तो गाइस यहाँ पर जो पहली सिटी बनेगी वर्ल्ड की, वो वर्ल्ड फर्स्ट फ्लोटिंग सिटी जो बनाई जाएगी दोस्तों वो आपकी साउथ कोरिया में बनाई जाएगी। तो साउथ कोरिया में वहां पर ये बाढ़ वाड़ की समस्या ज्यादा रहती है, तो इस वजह से वहां पर वो फ्लोटिंग सिटी को डेवलप करेंगे। तो South Korea soon going to get the world first floating city to deal with the problem of flood due to rising sea level. ठीक है, due to due to rising sea level. अब अगला क्वेश्चन आपके सामने है मेरियम वेबस्टर। दोस्तों मेरियम वेबस्टर एक डिक्शनरी है और इसने चूज किया है एक वर्ड ऑफ the year. दोस्तों वर्ड ऑफ the year यहाँ पर कैसे चूज किया है मेरियम वेबस्टर ने, ये आपसे पूछा जा रहा है। Social distance, curfew, lockdown, Covid या वैक्सीन। तो यहाँ पर मेरियम वेबस्टर ने जो word of the year declare किया है वो वैक्सीन को किया है। ठीक है, किसे किया है? वैक्सीन को किया है। और दोस्तों एक और डिक्शनरी थी कॉलिंस डिक्शनरी। कॉलिंस डिक्शनरी अभी हाल ही में न्यूज में थी। तो कॉलिंस डिक्शनरी ने जो वर्ड ऑफ ईयर जो वर्ड ऑफ ईयर डिक्लेयर किया है वो एन एफ टी को किया है, एन एफ टी को किया। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि कॉलिंस डिक्शनरी ने किस वर्ड को डिक्लेयर किया है as a word of the year, और मेरियम वेबस्टर ने किस वर्ड को डिक्लेयर किया है as a word as a word of the year. तो दोस्तों यहाँ पर एन एफ टी का फुल फॉर्म क्या है? Non fungible token, non fungible token. तो दोस्तों ये न्यूज में था कि एक डिक्शनरी है जिसका नाम है कॉलिंस डिक्शनरी, ठीक है। तो इसने भी अभी हाल ही में वर्ड ऑफ ईयर डिक्लेयर किया था, लेकिन इसने एन एफ टी को किया है, नॉन फंजेबल टोकन। क्या होता है दोस्तों, ये जनरली जो हमारी क्रिप्टो की एंट्रीज होती है ना, क्रिप्टो का भी एक लेजर बनता है, तो उसी को हम दोस्तों नॉन फंजेबल टोकन बोलते हैं। चलिए अगला है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है seventh India's international science festival. अभी दोस्तों ये इंडियाज इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल मनाया गया। ये जो इंडियाज इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल है कहाँ मनाया गया? गुजरात में, गोवा में, मुंबई में, दिल्ली में या देहरादून में? तो दोस्तों seventh India international science festival कहाँ मनाया गया ये आपसे पूछा जा रहा है। तो seventh India international science festival जो मनाया गया गोवा में बनाया गया। कहाँ पर मनाया गया? गोवा में। तो अभी हमने देखा था इंडियाज इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, ठीक है ना, इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल जो आपको मनाया गया वो आपका गोवा में मनाया गया। ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल भी आपको गोवा में मनाया गया, और ये आपका seventh India international science festival भी आपका गोवा में मनाया गया। ओके, चलो तो दोस्तों ये चार दिन का जो है ये आपका मनाया गया, मनाया जाएगा, एक्चुअली मनाया जाएगा, अभी मनाया नहीं गया। ये चार दिन का शेड्यूल किया गया दस से लेकर तेरह दिसंबर तक, और ये पानाजी गोवा में मनाया जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the border security force is celebrating its rising day on first December twenty twenty one. तो दोस्तों ये जो बी एस एफ ने अपना जो राइजिंग डे मनाया है, ये कौन से नंबर का राइजिंग डे मनाया है? एक दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को। एक दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को ये कौन से नंबर का इन्होंने राइजिंग डे यहाँ पर ऑब्जर्व किया? तो guys the right answer is fifty seven, ठीक है, फिफ्टी सेवन है। तो देख लीजिए, the border security force is celebrating its fifty seven rising day on first December twenty twenty one. B S F was formed on first December nineteen sixty five. दोस्तों उन्नीस सौ पैंसठ में बी एस एफ की स्थापना हुई थी। आपको पता ही होगा कि जो भी हमारे बॉर्डर्स हैं उन्हें जो सिक्योर करता है, उन्हें जो गार्ड करता है वो बी एस एफ करता है, ठीक है। तो उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना की गई थी और तब से लेके इसे यहाँ पर दोस्तों टोटल सत्तावन इयर्स हो गए और यहाँ पर एक दिसंबर को इसका फाउंडेशन डे मनाया गया। ओके, अगला क्वेश्चन है World AIDS Day. World AIDS Day acquired immunodeficiency syndrome, इसका फुल फॉर्म पता होना चाहिए, is observed across the globe on every year since nineteen eighty eight. दोस्तों नाइनटीन एटी एट से यहाँ पर वर्ल्ड एड्स डे ऑब्जर्व किया जा रहा है। एड्स के बारे में अवेयरनेस के लिए यहाँ पर हर साल ये डे ऑब्जर्व किया जाता है, एड्स के अवेयरनेस से रिलेटेड। तो दोस्तों ये जो एड्स डे है ये आपका कब मनाया जाता है? तो गाइस एड्स डे जो आपका मनाया जाता है वो एक दिसंबर को हर साल मनाया जाता है। I hope सभी को पता होगा क्योंकि ये हम काफी सालों से देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं एड्स डे के बारे में। तो दोस्तों एक दिसंबर को आपका हर साल एड्स डे मनाया जाता है। The day provide an opportunity for people world wide to unite in the fight against H I V, to show support for people living with H I V and to commemorate those who have died from an AIDS related illness. ठीक है, अब अगला यहाँ पर क्वेश्चन है, centre appoint committee to revisit criteria for determining E W S, who will be the head of the committee. दोस्तों अभी सभी को पता होगा कि अभी हाल ही में इकोनॉमिक वीकर सेक्शन को लेके यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी बनाई है, ठीक है। तो ये जो कमेटी बनाई है इस कमेटी के हेड कौन है ये पूछा जा रहा है। सेंटर ने अपॉइंट किया है। एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट ने बोला है सेंटर से कि आप इस पर रिव्यू करिए। सुप्रीम कोर्ट ने सेंटर से बोला कि रिव्यू करिए इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के बारे में, और इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं अपने जो भी हमारे डेली के सेशंस होते हैं उसमें। तो आपको ये बताना है कि इसके जो हेड है वो किससे बनाया गया।
तो दोस्तों इस कमेटी का जो हेड बनाया गया वो अजय भूषण पांडे को बनाया गया। किसे बनाया गया दोस्तों? अजय भूषण पांडे को दोस्तों इसका हेड बनाया गया। ओके, तो आपको पता ही होगा कि इकोनॉमिक वीकर सेक्शन में को भी रिजर्वेशन दिया गया था टेन परसेंट का, जिसमें जो जनरल कैटेगरी वो आ जाती है, और जनरल कैटेगरी में भी अगर बात करें उन्हें लिया गया जिनकी इनकम सालाना आठ लाख रुपए है। ठीक है, तो ये चीज हम डिस्कस कर चुके हैं, आपको पता ये नाम पता होना चाहिए, अजय भूषण पांडे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, which of the following state launch call your cop. ठीक है, कॉप, पुलिस को हम कॉप बोलते हैं दोस्तों। ठीक है, call your cop mobile app. तो दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है जिसने ये ऐप लॉन्च किया है, कॉल your cop app? तो ये जो कॉल your cop app है ये लॉन्च किया आपका नागालैंड ने। ठीक है, नागालैंड ने ये कॉप ये आपका ऐप लॉन्च किया है एक दिसंबर को। और दोस्तों मैं बता दूं एक दिसंबर को ही आपका नागालैंड नागालैंड स्टेटहुड डे भी मनाया गया। नागालैंड स्टेटहुड डे भी आपका एक दिसंबर को मनाया गया। एक दिसंबर को आपका ये डे भी मनाया गया और इसी दिन दोस्तों यहाँ पर call your cop mobile app launch किया गया। ओके, तो यहाँ पर अगर बात करें, विजय का जवाब सही है और जवाब दोगे तो नाम ले लेंगे। ठीक है अनुज, मैं समझ गया हूँ आपकी बात। ठीक है, तो Nagaland D G P T John Long Kumar Kumar officially launch the call your cop mobile app at police headquarter in Kohima. The app was developed by Exalogics Tech Solution Private Limited. Okay, चलो आरोही ने भी सही दिया, वेरी गुड। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है दोस्तों, who among the following won the Ballon d'Or award after being named as the best player in twenty twenty one by France Football. तो अभी हाल ही में दोस्तों फ्रांस फुटबॉल ने बेस्ट प्लेयर यहाँ पर इन्हें घोषित किया था दो हज़ार इक्कीस का, और यहाँ पर दोस्तों इन्हें बैलन डी ओर अवार्ड दिया गया। ये फुटबॉल का सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है बैलन डी ओर अवार्ड। ये किसे दिया गया है? Ballon D O Ballon d'Or award जो है ये किसे दिया गया? ये फुटबॉल का सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है। तो दोस्तों ये जो दिया गया है वो लियोनेल मेसी को दिया गया। किसे दिया गया दोस्तों? लियोन मेसी को दिया गया। तो I hope दोस्तों कि आप सभी लोग इनके फैन होंगे, या तो इनके फैन होंगे या आप रोनाल्डो के फैन होंगे, और या आप दोनों के फैन होंगे। ठीक है, तो ये दोनों ही पूरी तरीके से डेडिकेटेड रहते हैं अपने खेल को लेके और बढ़िया खेलते हैं ना। तो दोस्तों इन्हें दोस्तों ये लियोन मेसी जो है इन्हें बैलन डी ओर अवार्ड दिया गया। ठीक है, चलिए। अच्छा अनुज आपके रोनाल्डो हैं, ओके। अच्छा ये इसका जो जवाब आपने रोनाल्डो दिया, लेकिन ये जो मिला है अवार्ड ये आपका लियोन मेसी को ही मिला है। ठीक है, रोनाल्डो को इस बार नहीं मिला है। Uh, which city is all set to become the first Indian city to start ropeway service as the mode of public transport? तो दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी सिटी है जो पहली रोपवे सर्विस चालू कर रही है? ठीक है, पहले हम रोपवे को यूज किया करते थे सिर्फ उसके लिए, ठीक है, थोड़ा एडवेंचर के लिए यूज किया करते थे, एडवेंचर में हम देखते थे। अब आप डेली एडवेंचर करोगे, डेली निम्नलिखित में से कौन सी एक सिटी है जो आपको वो रोपवे एडवेंचर कराएगी? तो एक तरीके से इस रोपवे को पब्लिक ट्रांसपोर्ट के यूज में यूज किया जाएगा। और ये जो आ, कर रही है, कौन कर रही है ये सर्विस जो प्रोवाइड कर रही है वो कर रही है वाराणसी, ठीक है। वाराणसी में दोस्तों ये आपका as a public transport use किया जाएगा। तो आरोही ने सही बताया, वेरी गुड आरोही। चलो, तो Varanasi, a city in Uttar Pradesh, is all set to become the first Indian city to start ropeway service as a mode of public transport in order to ease the traffic congestion. चलिए अगला यहाँ पर सवाल है दोस्तों, which state tourism is launch the street project to promote and take tourism deep into the interiors and rural hinterland. तो दोस्तों आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है जिसने अपने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया, स्ट्रीट प्रोजेक्ट। अब इस स्ट्रीट प्रोजेक्ट के थ्रू वो जो भी उसके जो रूरल एरियाज हैं, जो और डीप इंटीरियर एरियाज हैं, जो और भी खूबसूरत हैं, उन्हें भी वो क्या करेगा, एक्सप्लोर करेगा या एक्सप्लोर करवाएगा लोगों को, और टूरिज्म और वहां पे टूरिज्म को बढ़ावा देगा। तो ये जो स्ट्रीट प्रोजेक्ट है ये किस स्टेट ने लॉन्च किया, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो come on guys, mark your answer, किस राज्य ने ये स्ट्रीट प्रोजेक्ट लॉन्च किया? दोस्तों ये आपका जो लॉन्च किया है वो आपका केरल ने किया, ठीक है। Kerala tourism launch the street project to promote and take tourism deep into the interior and rural hinterland of Kerala. The project would help visitor experience the diversity the diversity of offering in these locals. Okay, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, name the author of the book Loktantra Rajniti and Dharma. दोस्तों ये बुक किसने लिखी है? लोकतंत्र राजनीति और धर्म। लोकतंत्र राजनीति और धर्म ये बुक किसने लिखी है? ऑप्शन में विपिन शर्मा, नकुल कुमार वर्मा, सूर्य प्रकाश, प्रतीक अरोरा या ईश्वर सिंह सोधी। नहीं आरोही, तमिलनाडु तो नहीं है, ठीक है, केरल है, मैंने बता ही दिया था। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो ऑथर है इसके वो है आपके ए सूर्य प्रकाश, ठीक है। ए सूर्य प्रकाश ने ये दोस्तों ये बुक लिखी है, लोकतंत्र राजनीति और धर्म। तो Vice President of India Venkaiah Naidu on the seventy on the seventy second on the seventy second anniversary of the adoption of Constitution of India release a book titled Democracy, Politics and Governance in English and Loktantra, Rajniti aur Dharm in Hindi. In an event in the Central Hall of Parliament, New Delhi, the book was authored by Doctor Surya Prakash, A Surya Prakash. तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि अभी हाल ही में सेवेंटी सेकेंड एनिवर्सरी मनाई गई थी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की, यानी अगर बात करें हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो वो आपका बन के तैयार हुआ था उन्नीस सौ पचास में। तो उसकी यहाँ पर अगर बात करें एक तरीके से एनिवर्सरी मनाई गई थी और इस दिन ये बुक यहाँ पे लॉन्च की गई है, ठीक है, ए सूर्य प्रकाश ने। चलो और दोस्तों यहाँ पर सभी लोग आंसर करें, जितने भी लोग हैं सभी लोग आंसर करें। तो अनुज आंसर कर रहे हैं, विजय आंसर कर रहे हैं, आरोही आंसर कर रहे हैं, और भी जो लोग हैं वो भी आंसर करें और ज्यादा से ज्यादा सेशन को शेयर कर दें कि और भी लोगों को हम जोड़ सकें। तो जितने लोग जुड़ेंगे उतना ज्यादा कंपटीशन बढ़ेगा, है ना, तो मजा आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है guys, who has been appointed as the new C E O of Twitter? तो दोस्तों यहाँ पर नए सी ई ओ कौन बनाए गए हैं ट्विटर के, और आप सभी को पता है ये एक इंडियन है और जो भारतीय हैं वो अपना झंडा गाड़ रहे हैं और जितनी भी जो अमेरिकन कंपनीज है उन्हें अपने अंडर कर रहे हैं। तो I think ये अच्छी बात है कि यहाँ पर जो भारतीय हैं वो लीड कर रहे हैं बड़ी बड़ी कंपनीज को। तो दोस्तों ये जो है वो पराग अग्रवाल है, ठीक है, पराग अग्रवाल को यहाँ पर अपॉइंट किया गया है ट्विटर का सी ई ओ। अनुज आपने बिल्कुल सही बताया, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास में हमारा भारत का संविधान बनकर तैयार हुआ था। ओके विजय आपका सही जवाब है, अनुज आपका सही है, ठीक है। तो जो पराग अग्रवाल है दोस्तों ये आई I T Bombay graduate है, has replaced Jack Dorsey as the new Twitter C E O, becoming the youngest C E O in top five hundred companies. अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Shiv Shankar Master pass away recently, he was renowned. दोस्तों शिव शंकर मास्टर नहीं रहे हैं, ये जो शिव शंकर मास्टर हैं ये क्या थे, ये आपसे पूछा जा रहा है। अच्छा, राजस्थान से थे। हम्म तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि शिव शंकर मास्टर नहीं रहे, ये क्या थे? तो दोस्तों ये आपके कोरियोग्राफर थे, ठीक है, साउथ की फिल्मों में ये कोरियोग्राफी करते थे। Renowned national award winning choreographer and an actor K Shiva Shankar Master pass away in Hyderabad, Telangana. Okay, अगला सवाल है दोस्तों, who has taken over the commandant of National Defence College New Delhi? तो दोस्तों यहाँ पर नेशनल डिफेंस कॉलेज की जो नेशनल डिफेंस जो कॉलेज है उसके एज अ कमांडेंट जो यहाँ पर जिन्हें अपॉइंट किया गया, किसे अपॉइंट किया गया एज अ कमांडेंट? यहाँ पर नेशनल डिफेंस कॉलेज में किसे अपॉइंट किया गया? Vice Admiral H S Sharma, Vice Admiral Shrikant, Air Marshal Diptendu Chaudhary, Lieutenant General Y V K Mohan या मनोज कुमार मागो। तो इसका जवाब क्या है दोस्तों? तो guys lieutenant general Manoj Kumar Mago को यहाँ पर अपॉइंट किया गया है as a commandant of N D C, National Defence College के जो कमांडेंट है उन्हें जो वो जो है वो आपके लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कुमार मागो को अपॉइंट किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, who has become the world newest republic around four hundred years after it becoming a British colony? तो दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी कंट्री है जो जिसने अपने आप को आजाद कर लिया ब्रिटिश कॉलोनी से और ये नई रिपब्लिक बनी है चार सौ सालों बाद? तो दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी कंट्री है, तो ये आपको बताना है। सोमालीलैंड, नाइजीरिया, टोंगा, बारबोडस ये या तुवालू। तो come on guys, Anuj, Aarohi, Vijay, सभी लोग आंसर करें।
ओके, तो गाइस यहाँ पर जो आजादी मिली है वो मिली है बारबाडोस को, ठीक है। बारबाडोस जो एक कंट्री है इसे आजादी मिली है ब्रिटिश गवर्नमेंट से, और अब ब्रिटिश क्राउन यहाँ पर इसे रन नहीं करेगा, अब बारबाडोस ही रन करेगी। तो Barbados has become the world newest republic around four hundred years after it became a British colony. Barbados is said to is said to have made a slave society by the British. It first became a, an English colony in sixteen twenty-five. हाँ बिल्कुल सही है आरोही, अनुज। चलिए विजय, अगला सवाल है आपके सामने, इंडिया वन। दोस्तों ये इंडिया वन पेमेंट एक कंपनी है, क्या है? इंडिया वन पेमेंट्स एक कंपनी का नाम है। Has cross a milestone on deploying ten thousand white label A T M. तो ये कंपनी है, इसने टोटल दस हजार व्हाइट लेबल एटीएम यहाँ पर लगा दिए हैं। तो अब आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है, which was called as India One A T M, Indian India One A T M Limited founded. अब आपसे ये पूछा जा रहा है कि इंडिया वन जो पेमेंट लिमिटेड ये जो कंपनी है इसकी स्थापना कब हुई थी, ये पूछा जा रहा है। तो इसकी जो स्थापना हुई थी दोस्तों वो हुई थी आपकी दो हज़ार छह में, दो हज़ार छह में, ठीक है। तो अगर बात करें दोस्तों इंडिया वन जो पेमेंट है, ये जो इंडिया वन पेमेंट लिमिटेड है ये एक एन बी एफ सी है। क्या है दोस्तों? एन बी एफ सी है। एन बी एफ सी क्या होते हैं? Non banking financial company, non banking financial company. अब दोस्तों ये जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी होती है, आप नाम से समझ पा रहे होगे, जो बैंक नहीं है but they are doing a banking business. तो ये जो एन बी एफ सी होती है दोस्तों, इन्हें हम, इनके जो एटीएम्स होते हैं इन्हें भी अलाउ है कि ये अपना एटीएम, ये एटीएम सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं कस्टमर्स को। और ये जो एटीएम ओपन कर रहे होते हैं या जो भी एटीएम प्लेस कर रहे होते हैं, जितने भी जो एनबीएफसीज हैं, उन्हें हम व्हाइट लेबल एटीएम बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? व्हाइट लेबल एटीएम बोलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों बोला जा रहा है कि दस हजार व्हाइट लेबल एटीएम लगाए गए हैं। तो इसका मतलब यही हुआ कि इंडिया वन पेमेंट जो है ये एक एनबीएफसी है और इसने यहाँ पर अगर यहाँ पर इसे इसने दस हजार एटीएम लगाए हैं, तो ये जो दस हजार एटीएम इसने लगाए हैं उसे हम व्हाइट लेबल एटीएम के नाम से जानेंगे, ठीक है। चलो अगला सवाल आपके सामने ये रहा, what is the theme of the World AIDS Day twenty twenty one? तो वर्ल्ड एड्स डे की थीम क्या है ये आपको बताना है। Close the gap, increasing impact through transparency, accountability and partnership, end inequalities and AIDS and end pandemic, global solidarity, shared responsibility, communities make the differences. तो what will be the right answer guys, ये आपको बताना है। तो guys the right answer is end inequalities and AIDS and end pandemic, ठीक है, end inequalities and AIDS and end pandemic. अगला सवाल है, All India Radio had decided to begin a new program called Dash to offer youth platform to air their voices.
तो गाइस यहाँ पर इसका सही जवाब क्या है? All India Radio had decided to begin a new program called dash to offer youth a platform to air their voices. तो ये दोस्तों जो प्लेटफॉर्म यहाँ पर डेवलप किया है ऑल इंडिया रेडियो ने, उसका नाम है एयर नेस्ट, ठीक है। तो All India Radio had decided to begin a new program called Air Next to offer youth a platform to air their voices as part of the ongoing Azadi Ka Amrit Mahotsav celebration. Okay, तो वेरी गुड। तो इसका या इसका सही जवाब तो एयर नेक्स्ट है, ठीक है। ओके शैलेंद्र, वेरी गुड। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है, National Pollution Control Board, sorry National Pollution Control Day, National Pollution Control Day is observed as a National Pollution Control Day to commemorate to commemorate the lives of the people who died in the Bhopal gas tragedy. तो भोपाल जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी दोस्तों, ये कब हुई थी आपसे पूछा जा रहा है। भोपाल गैस जो ट्रेजेडी है ये आपसे पूछा जा रहा है कब हुई थी। Come on guys, mark your answer. Bhopal gas जो ट्रेजेडी है ये कब हुई थी? Come on guys, waiting for your answer. देखते हैं किस लोगों को पता है। ओके, तो यहाँ पर अगर देखें शैलेंद्र का सही जवाब आ गया, आसिफ अली का आ गया, अनुज का भी आ गया। तो गाइस नाइनटीन एटी फोर में नाइनटीन एटी फोर में दोस्तों ये भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी। और ये जो नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे है आपका, ये सेकंड दिसंबर को हर साल मनाया जाता है, सेकंड दिसंबर को, ठीक है। तो National Pollution Control Day is observed on second December every year. The day is observed as a National Pollution Control Day to commemorate the lives of the people who died in the Bhopal gas tragedy in nineteen eighty four. चलो अगला सवाल देख लेते हैं guys. World Computer Literacy Day is observed on. दोस्तों वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे जो है ये आपका कब ऑब्जर्व किया जा रहा है, ये आपसे पूछा जा रहा है। हर साल आपका वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? एक दिसंबर को, दो दिसंबर को, तीन दिसंबर को, चार दिसंबर को या पांच दिसंबर को? तो World Computer Literacy Day, World Computer Literacy Day जो है ये आपका जो ऑब्जर्व किया जाता है दोस्तों, ये आपका हर साल किया जाता है सेकंड दिसंबर को, ठीक है। तो सेकंड दिसंबर को दोस्तों हर साल आपका World Literacy Day, World Computer Literacy Day observe किया जाता है। ओके दोस्तों, सेशन पसंद आ रहा हो तो सेशन को लाइक कर देना, और गाइस मेरा एक टेली मेरा टेलीग्राम चैनल है उसे भी ज्वाइन कर लेना। मेरा जो टेलीग्राम चैनल है उसका नाम है एडुकेटर prashant nigam. इसमें दोस्तों मेरे सेशन की जो पीडीएफ्स हैं और जो मेरे सेशन की नोटिफिकेशंस हैं वो आपको टाइमली मिलती जाएंगी, ठीक है। चलिए ओके शैलेंद्र आसिफ आपका सही जवाब है। चलिए अगला क्वेश्चन है, which bank has signed an agreement with Usha International Limited for empowering women entrepreneur by providing financial assistance. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा बैंक है जो उषा इंटरनेशनल को यहाँ पर आ, क्या प्रोवाइड करेगा? लोन प्रोवाइड करेगा। उषा इंटरनेशनल को लोन प्रोवाइड करेगा। और उषा इंटरनेशनल जो है ये जनरली जो वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं उनके लिए कार्य करती है, तो जो स्मॉल बिजनेसेस कर रही होती हैं वुमेन उनके लिए कार्य कर रही है। तो उषा इंटरनेशनल लिमिटेड ने यहाँ पर किसके साथ एग्रीमेंट साइन किया? तो वेरी गुड आसिफ अली, आसिफ अली ने सही बताया, अनुज ने भी सही बताया। तो guys State Bank of India, ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने दोस्तों ये यहाँ पर ये एग्रीमेंट साइन किया उषा इंटरनेशनल लिमिटेड से। चलो अगला क्वेश्चन है, Magdalena Magdalena Andersson has been appointed as the first female prime minister of which country. दोस्तों मैगडेलेना एंडरसन को भी हाल ही में किस कंट्री का प्राइम मिनिस्टर बनाया गया? इन्होंने इन्हें दोस्तों चौबीस नवंबर को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया था, फिर इन्होंने रिजाइन दे दिया था और फिर से अगर बात करें इन्हें फिर से वहां का प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया और ये पहली महिला प्रधानमंत्री है उस कंट्री की। तो किस कंट्री की यहाँ पर महिला, ये पहली महिला प्रधानमंत्री मैगडेलेना एंडरसन को बनाया गया। तो मैगडेलेना मैगडेलेना एंडरसन को जो ये प्रधानमंत्री बनाया गया दोस्तों ये स्वीडन का बनाया गया। तो यहाँ पर आसिफ अली आपका जवाब सही है, वेरी गुड। चलिए, India Rating and Research has projected India's financial year G D P growth forecasted. तो दोस्तों इंडिया की जो जी डी पी का अनुमान लगाया है इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च ने, वो कितना लगाया है? इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च ने जो जी डी पी का अनुमान लगाया है वो कितना लगाया है, ये आपसे पूछा जा रहा है। इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च ने दोस्तों जी डी पी का जो अनुमान लगाया है वो कितना लगाया? तो गाइस जो ये अनुमान लगाया वो लगाया नाइन पॉइंट फोर परसेंट, ठीक है, नाइन पॉइंट फोर परसेंट ये अनुमान लगाया। अगला क्वेश्चन है, who has authored his autobiography, who has authored his autobiography titled the Ambuja story, how a group of ordinary man created an extraordinary company. तो कुछ ऑर्डिनरी ग्रुप ऑफ मैन ने एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी कंपनी बनाई और इस बुक का नाम है the Ambuja story. तो ये एक ऑटोबायोग्राफी और ये अंबुजा सीमेंट के जो चेयरमैन है उनकी ऑटोबायोग्राफी है, वो कौन है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो वो है दोस्तों आपके नारोटम सेखसरिया, ठीक है, नारोटम सेखसरिया। तो Narottam Sekhsaria wrote his autobiography the Ambuja story, how a group of ordinary man created an extraordinary company, Narotam Sekhsaria. देखो दोस्तों अगला यहाँ पर क्वेश्चन है नागालैंड स्टेटहुड डे। अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि नागालैंड ने एक अभी एक ऐप लॉन्च किया है कॉल your cop.
और वो जो ऐप लॉन्च किया था वो आपका एक दिसंबर को किया था। तो यहाँ पर नागालैंड स्टेटहुड डे भी आपका दोस्तों एक दिसंबर को ऑब्जर्व किया गया। नागालैंड स्टेट स्टेटहुड डे भी आपका एक दिसंबर को ऑब्जर्व किया गया। जो ये नागालैंड राज्य बना था दोस्तों, ये जो नागालैंड राज्य बना था ये आपका एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ में बना था, उन्नीस सौ तिरसठ में बना था। और नागालैंड की जो कैपिटल है दोस्तों क्या है, इसकी कैपिटल कोहिमा, कोहिमा इसकी कैपिटल है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, who has become the world most expensive city according to world wide cost of living index. तो दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि वर्ल्ड की सबसे महंगी सिटी कौन सी है, यहाँ पर रहना खाना घूमना सब महंगा है, हर चीज महंगी मिलेगी, पहनना ओढ़ना सब। तो आसिफ अली शैलेंद्र आपका सही जवाब है। Guys the right answer is Tel Aviv, ठीक है। तेल एवीव जो है ये अगर बात करें दोस्तों मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी है, ठीक है। Tel Aviv most expensive city है। चलो अनुज आपका भी सही आंसर आ गया, वेरी गुड अनुज। चलिए अगला क्वेश्चन है, who has won the seventh Doctor M S Swaminathan award for the period twenty seventeen nineteen. तो दोस्तों अभी हाल ही में सातवां Doctor M S Swaminathan award दिया गया। तो दोस्तों स्वामीनाथन आप लोगों को पता ही होगा कौन थे, जो हमारे ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर थे वो एम एस स्वामीनाथन ही थे। तो एम एस स्वामीनाथन अवार्ड जो है ये एग्रीकल्चर की फील्ड में दिया जाता है और ये सातवां जो एम एस स्वामीनाथन अवार्ड है किससे दिया गया? तो दोस्तों ये जो दिया गया ये दिया गया वी प्रवीण राव को, ठीक है। वी प्रवीण राव जी को ये यहाँ पर अवार्ड दिया गया है एम एस स्वामीनाथन। अगला क्वेश्चन है, the gross G S T revenue collected in the month of November twenty twenty one is. तो दोस्तों नवंबर के मंथ में जो जीएसटी कलेक्शन हुआ है वो कितना हुआ है ये पूछा जा रहा है। नवंबर मंथ में जो जीएसटी का कलेक्शन हुआ है वो पूछा जा रहा है। अच्छा, तेल अवीव इजराइल की सिटी है, ये मैं बताना भूल गया था, इजराइल में ही सिटी है तेल अवीव। तो यहाँ पर अनुज ने बता दिया, तो वेरी गुड अनुज कि आप एक्स्ट्रा जो इन्फॉर्मेशन है वो भी दे देते हो, तो जैसे अगर किसी का छूट रहा है तो वो बता सकता है देख के। Thank you अनुज। चलो तो आपको ये बताना है दोस्तों जीएसटी जो रेवेन्यू है ये आपका नवंबर का कितना कलेक्ट हुआ है। तो दोस्तों ये जो कलेक्ट हुआ है वो एक लाख इकतीस हजार पांच सौ छब्बीस करोड़ हुआ है। एक लाख इकतीस हजार पांच सौ छब्बीस करोड़ यहाँ पर जीएसटी कलेक्ट हुआ है नवंबर का, जिसमें सीजीएसटी है तेईस हजार नौ सौ नाइन सेवेंटी एट और एसजीएसटी है इकतीस हजार एक सौ सत्ताईस करोड़। अगला क्वेश्चन है, name the author of the book now Naoroji pioneer of Indian nationalism. तो ना, Naoroji pioneer of Indian nationalism ये जो बुक लिखी है दोस्तों, ये बुक किसने लिखी है? ये दोस्तों बुक लिखी है दिनयार पटेल ने, ठीक है। क्या नाम है? दिनयार पटेल। दिनयार पटेल ने दोस्तों बुक लिखी है। एक्चुअली बुक ये लिखी है, इस, इस बुक के लिए इन्हें अवार्ड भी दिया गया। ये एक, एक अगर बात करें दोस्तों नॉन फिक्शन बुक है और ये इन्हें यहाँ पर दोस्तों ये अवार्ड भी दिया गया।
Biography titled Naoroji pioneer of Indian nationalism authored by Dinyar Patel and published by Harvard University Press. Okay, अगला क्वेश्चन है, the Arunachal Pradesh government has signed Bollywood actor dash on the occasion of the golden jubilee celebration marking the fiftieth year of the naming of the state. तो दोस्तों आपको ये बताना है कि अभी हाल ही में अरुणाचल प्रदेश ने किस बॉलीवुड एक्टर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है और इसे यहाँ पर पचास साल पूरे हो गए अरुणाचल प्रदेश को अपना राज्य बनाए हुए। तो अरुणाचल प्रदेश के दोस्तों ब्रांड एम्बेसडर कौन है? I hope आप सभी को पता है कि इसके जो ब्रांड एम्बेसडर है वो मुन्ना भाई हैं और वो कौन है? वो है संजय दत्त। ठीक है, तो अरुणाचल प्रदेश की जो गवर्नमेंट है उन्होंने संजय दत्त को यहाँ पर ब्रांड एम्बेसडर बनाया है और जो ब्रांड एक्सपर्ट बनाया है वो बनाया है दोस्तों राहुल मित्र को एज अ ब्रांड एडवाइजर। ठीक है, तो ब्रांड एडवाइजर दोस्तों राहुल मित्र को बनाया गया है। चलिए अगला यहाँ पर क्वेश्चन है, Guvi has signed Indian women cricketer dash as his brand ambassador. दोस्तों गुवी एक एडटेक कंपनी है जो आपका सॉफ्टवेयर या अगर बात करें कोडिंग वगैरह सिखाती है। ठीक है, तो ये अगर बात करें वर्निकुलर लैंग्वेजेस में भी सिखाती है और भी जो लैंग्वेजेस होती हैं इंग्लिश के अलावा, ठीक है, जैसे कि तमिल हो गया या तेलुगु हो गया, उसमें भी सिखाती है। तो ये अगर बात करें इसने किस इंडियन वुमेन क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, तो वेरी गुड आसिफ अली, आपका सबसे तेज जवाब आया है स्मृति मानधान। ठीक है, स्मृति मानधान को यहाँ पर यूवी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। अगला क्वेश्चन है, who has authored his autobiography titled the Ambuja story. अरे ये तो शायद रिपीट हो गया है ना, ये रिपीट हो गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, International Day for the abolition of slavery is observed annually on dash since nineteen eighty six by the U N General Assembly. हाँ ओके अनुज आपका भी सही है। तो यहाँ पर बताना है दोस्तों कि International Day for the abolition of slavery जो ऑब्जर्व किया गया वो कब किया गया और कब से किया जा रहा है, ये तो बता दिए कि नाइनटीन एटी सिक्स से ये डे ऑब्जर्व किया जा रहा है। तो ये तो दोस्तों आपका डे ऑब्जर्व किया जाता है ये दो दिसंबर को, ठीक है, दो दिसंबर को आपका International Day for the abolition of slavery observe किया जाता है हर साल। ठीक है, अभी हमने देखा था वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे भी दो दिसंबर को ऑब्जर्व किया गया था, तो दो दिसंबर को यहाँ पे जो डे ऑब्जर्व किया गया वो भी हमने यहाँ देख लिया। अब अगला है दोस्तों World Handicap Day, also known as the International Day of Person with Disabilities, is observed every year on. तो दोस्तों वर्ल्ड हैंडीकैप जो डे है ये आपका कब मनाया जाता है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो एक दिसंबर, दो दिसंबर, तीन दिसंबर, चार दिसंबर या पांच दिसंबर। World handicap day.
तो दोस्तों वर्ल्ड हैंडीकैप डे जो आपको मनाया जाता है तीन दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है, तीन दिसंबर को। तो आसिफ अली आपका सही जवाब है, वेरी गुड आसिफ। तो दोस्तों हमने साठ क्वेश्चन कर लिए हैं, अब हमारे दस दस पंद्रह क्वेश्चन और रह गए, तो ज्यादा दूर नहीं है हम, तो बने रहिएगा लास्ट तक। Hornbill festival is celebrated in which state? दोस्तों अभी हाल ही में हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया गया, और ये जो हॉर्नबिल फेस्टिवल है ये किस राज्य का कल्चरल फेस्टिवल है? तो दोस्तों ये नागालैंड का है, ठीक है, नागालैंड का कल्चरल फेस्टिवल है आपका हॉर्नबिल फेस्टिवल। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Walmart and Flipkart have signed an M O U with which state government to create an ecosystem of capacity building for M S M E? तो यहाँ पर दोस्तों वॉलमार्ट और फ्लिपकार्ट ने किस गवर्नमेंट के साथ साइन किया है कि वो वहां पर जो एम एस एम ई सेक्टर है उन लोगों को ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड करेगा, ठीक है, जो ऑनलाइन ट्रेनिंग है, ऑनलाइन जो बिजनेस है उसे करना सिखाएगा। और यहाँ पर जो सही जवाब है वो क्या है? तो guys the right answer is Madhya Pradesh, ठीक है, मध्य प्रदेश के साथ यहाँ पर ये एम ओ you sign किया। Okay Anuj, very good, very good Asif. चलो अगला यहाँ पर देख लेते हैं, India has joined G twenty troika with Indonesia and Italy. India will host the G twenty leader summit in which year? तो अभी हाल ही में दोस्तों जी ट्वेंटी ट्रॉइका यहाँ पर ज्वाइन किया इंडिया ने। ये ट्रॉइका क्या है? ट्रॉइका का मतलब कि यहाँ पर जो आने वाली सिटी है, जो जी आने वाली जो कंट्री है वो जो जी ट्वेंटी होस्ट करेगी समिट, पिछली किस कंट्री ने जी ट्वेंटी होस्ट किया था और उससे उसके बाद कौन सी करेगी। तो दोस्तों जी ट्वेंटी जो लीडर समिट है वो इंडिया जो होस्ट करेगा वो दो हज़ार तेईस में करेगा, दो हज़ार तेईस में करेगा, ठीक है। Okay very good Asif. देखो दो हज़ार इक्कीस की जो समिट होस्ट करी थी वो इटली ने करी थी। दो हज़ार बाईस की जो समिट होस्ट करेगा दोस्तों वो इंडोनेशिया करेगा, और दो हज़ार तेईस की जो समिट होस्ट करी है वो किसने करी है? इंडिया ने करी है। किसने करी है दोस्तों? इंडिया ने। चलो इंडिया करेगा, है ना। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है, R B I has appointed R B I has appointed who among the following as the administrator of the Reliance Capital Limited. तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि रिलायंस कैपिटल को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपने अंडर ले लिया है। रिलायंस कैपिटल एक एन बी एफ सी है, अनिल अंबानी की एन बी एफ सी है, और ये बहुत ज्यादा लॉस में चल रही थी। तो आपसे पूछा जा रहा है कि रिलायंस कैपिटल लिमिटेड को का जो अभी हाल ही में यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर बनाया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, किसे बनाया है? तो दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो एडमिनिस्ट्रेटर बनाया है वो नागेश्वर राव बाय को बनाया है, ठीक है। Very good Asif, Nageswara Rao बाय को बनाया है। ओके, अब यहाँ पर देख लीजिए अगला क्वेश्चन है, which state has won the gold medal award at the fortieth edition of India's International Trade Fair twenty twenty one. तो दोस्तों अभी हाल ही में चालीसवां इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर हुआ था। ये कहाँ पर हुआ था? ये प्रगति मैदान में हुआ था। प्रगति मैदान कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। हर साल दोस्तों ये इंटरनेशनल ये इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर होता है और यहाँ पर दोस्तों जो लोग अपना काम होता है वो शोकेस करते हैं, ठीक है। जो जनरली काम मतलब कि कोई भी चीज बना रहे हैं, कोई भी आर्ट है, कोई भी कल्चर है जिसे वो बना रहे हैं, सेल कर रहे हैं, तो वो यहाँ पे शो करते हैं, शोकेस होता है एक तरीके से। तो ये दोस्तों जो अवार्ड दिया गया वो बिहार को दिया गया। वेरी गुड आसिफ, बिहार इसका सही जवाब है, ठीक है। बिहार को ये अवार्ड दिया गया छठा गोल्ड मेडल। ओके, अगला क्वेश्चन है, who among the following has been crowned as the woman of the year by World Athletic. दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि यहाँ पर वुमेन ऑफ the year ये वर्ल्ड एथलेटिक ने किसे यहाँ पर क्राउन किया है? वुमेन ऑफ the year जो वर्ल्ड एथलेटिक ने यहाँ पर किया वो किसे किया? हाँ वेरी गुड आसिफ, आपने भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी है एंड thank you, सही बताया आपने। पार्टनर स्टेट है वो बिहार ही है, ठीक है, पार्टनर स्टेट है वो बिहार है। तो गाइस यहाँ पर इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा? Right, the right answer is Anju Bobby George, ठीक है, अंजू बॉबी जॉर्ज। अंजू बॉबी जॉर्ज को यहाँ पर वुमेन ऑफ the year का अवार्ड दिया गया बाय वर्ल्ड एथलेटिक। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, who has been named chairman of India Tourism Development Corporation. दोस्तों I T D C, I T D C जो इंडिया टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन है, इसके चेयरमैन कौन है ये आपको बताना है। तो दोस्तों इसके जो चेयरमैन अभी बनाया गया वो सांबित पात्रा को बनाया गया। सांबित पात्रा को इंडिया टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन का यहाँ पे चेयरमैन बनाया गया। और जो इसके एम डी हैं वो कौन है? जी कमला वर्धन राव, जी कमला वर्धन राव। हाँ बिल्कुल सही। आ, चलो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, U S military personnel and dash begin the twenty seven annual cooperation afloat readiness and training. तो दोस्तों अभी हाल ही में यहाँ पर यू एस मिलिट्री ने निम्नलिखित में से किस नेवी के साथ एक एक्सरसाइज कंडक्ट करी है जिसका नाम है कैरेट। कैरेट कैरेट का फुल फॉर्म है cooperation afloat readiness and training, ठीक है, cooperation afloat readiness and training. ये एक्सरसाइज जो कंडक्ट करी है वो किसके साथ करी है? यू एस मिलिट्री ने, और ये ट्वेंटी सेवन एनुअल एक्सरसाइज है। तो गाइस यहाँ पर अगर हम देखें तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका बांग्लादेश, ठीक है। बांग्लादेश नेवी के साथ यहाँ पर यू एस मिलिट्री ने यहाँ पे कोलैबोरेट किया है, कोलैबोरेट किया, ये मतलब एक तरीके से एक्सरसाइज कंडक्ट करी है और ये ट्वेंटी सेवन एनुअल एक्सरसाइज है और इसका नाम है कैरेट। और ये कहाँ पर कंडक्ट की गई है? बे ऑफ बंगाल में कंडक्ट की गई है। अगला क्वेश्चन है, which state police has conducted the president colour award ceremony. दोस्तों अभी हाल ही में किस राज्य की पुलिस को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड दिया गया? प्रेसिडेंट कलर अवार्ड दिया गया। प्रेसिडेंट कलर अवार्ड जो है वो किस राज्य को दिया गया ये आपसे पूछा जा रहा है।
तो guys the right answer is Himachal Pradesh. ठीक है, हिमाचल प्रदेश को यहाँ पर प्रेसिडेंट कलर अवार्ड दिया गया है एट शिमला और historic Ridge ground the governor bestowed the president colour award to the state police on the occasion. अगला क्वेश्चन है, India and Bangladesh have decided to celebrate the day on which India formally recognise Bangladesh as Maitri Diwas या फ्रेंडशिप डे। तो दोस्तों इंडिया और बांग्लादेश ने यहाँ पर ये डे ऑब्जर्व किया है और ये जो डे ऑब्जर्व किया है वो मैत्री दिवस ऑब्जर्व किया है। इंडिया और बांग्लादेश की दोस्ती हुई थी, इंडिया ने बांग्लादेश को आजाद कराया था। तो दोस्तों ये जो डे मनाया जा रहा है ये छह दिसंबर को, ठीक है, छह दिसंबर को ये डे आपका मनाया जाता है। क्लियर है? इंडिया एंड बांग्लादेश, अब मैंने आपको बताया था ना कि उन्नीस सौ इकहत्तर में लड़ाई हुई थी और छह छह दिसंबर को I think वो हम लड़ाई जीत गए थे, जिसकी वजह से यहाँ पर ये डे मनाया जाता है इंडिया बांग्लादेश मैत्री दिवस। अगला क्वेश्चन है, D B S revise India financial twenty twenty three growth forecast. तो दोस्तों डी बी एस ने भारत की जी डी पी का अनुमान लगाया है, कितना अनुमान लगाया है? Very good Anuj, Asif, nice, अभी दोनों लोग खेल रहे हो, बढ़िया, और कोई अभी है भी नहीं फील्ड में। चलो thank you guys. इसका जो सही जवाब है वो है आपका सेवन परसेंट, ठीक है, सेवन परसेंट इसका सही जवाब है। चलिए, तो इसने सेवन परसेंट अनुमान लगाया। अगला क्वेश्चन है, India's International Telecommunication Union joint cyber drill twenty twenty one for India entities International Telecommunication Union founded by. तो दोस्तों अभी हाल ही में यहाँ पर अगर बात करें इंडिया इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन ने ज्वाइंट किया है साइबर ड्रिल ट्वेंटी ट्वेंटी वन। तो ये अगर बात करें, पूछा जा रहा है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ पैंसठ में, अठारह सौ पैंसठ में। अगला क्वेश्चन है, what is the theme of the World Handicap Day. दोस्तों वर्ल्ड हैंडीकैप डे की थीम क्या है आपसे पूछा जा रहा है। अभी हाल ही में तीन दिसंबर को हमने वर्ल्ड हैंडीकैप डे ऑब्जर्व किया था, तो वर्ल्ड हैंडीकैप डे की थीम क्या है ये पूछा जा रहा है। तो मैं डायरेक्ट आपको आंसर बता देता हूँ। तो guys the right answer is leadership and participation of person with disability, leadership and participation of person with disabilities. Okay, चलिए अगला क्वेश्चन है, the storm once developed will be called Jawad as named. ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर ये स्टॉर्म की बात हो रही है, जवाद, ये अगर बात करें ये जो स्टॉर्म जवाद है कहाँ पर आया है, ये जो जवाद नाम रखा गया है स्टॉर्म का, ये किसने रखा है ये पूछा जा रहा है। तो गाइस ये जो नाम रखा है वो सऊदी अरेबिया ने रखा है। तो the storm once developed will be called Jawad, pronounce Jawad and named by Saudi Arabia. तो दोस्तों यहाँ पर आपका ये जो सेशन है वो समाप्त होता है। आप मेरा जो टेलीग्राम चैनल है एडुकेटर prashant nigam, इसे फॉलो कर सकते हो। आप इसे फॉलो कर लोगे तो जितनी भी जो मेरे सेशंस होते हैं, जो भी मेरे पीडीएफ्स है, ये नोटिफिकेशन आपको इस टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर मैं वो सारी चीजें कवर कर रहा हूँ जो हमारे General Awareness में आते हैं, वो सारे क्वेश्चन कवर कर रहा हूँ, सारा कंटेंट कवर कर रहा हूँ, जिससे आपको हेल्प होगी, आप थर्टी फाइव प्लस आराम से स्कोर कर सको। तो मैं पूरी तरीके से चाह रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट मैं आपको अपना दूं, जिससे आप थर्टी फाइव प्लस स्कोर कर पाओ और आप भी हंड्रेड परसेंट अपना दो, ठीक है। जब हम दोनों अपना हंड्रेड हंड्रेड परसेंट देंगे तो वो टू हंड्रेड परसेंट हो जाएगा और हम definitely thirty five plus score करके आएंगे और अच्छे मार्क्स लेके आएंगे और सिलेक्शन पाएंगे, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कि ये ऑफर चल रहा है कि अगर आप कोई भी कोर्स परचेस करते हो यहाँ पर अनअकैडमी में एक साल या उससे ऊपर का, तो वहां पर आपको एडिशनल मंथ का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। जब भी कोई कोर्स परचेस करें आप मेरा रेफरल कोड यूज कर लीजिएगा पी आर एन टेन। तो दोस्तों यहाँ पर ये देख लीजिए, अक्सर डाउट बाय अनअकैडमी फैसिलिटी भी एक एक अनअकैडमी में कि कोई डाउट है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है, तो आप डाउट एंड सॉल्यूशन के सेक्शन में जाइए, उसकी फोटो लीजिए, उसका स्क्रीनशॉट लीजिए और पर्टिकुलर जिस सब्जेक्ट में डाउट है वहां पर प्लेस कर दीजिए। और दोस्तों यहाँ पर आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि अगर आपको कोई भी कंटेंट इनकरेक्ट लग रहा है या इन अप्रोप्रिएट लग रहा है तो आप उसके अगेंस्ट में वहां पर कंप्लेन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोफाइल का लिंक दिया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है बाउंटी करके, जहां पर आप कंप्लेन कर सकते हो, ठीक है। और आपको यहाँ पर प्राइजेस भी मिलेंगे अगर आपने सही कंप्लेन करी। I hope दोस्तों ये सेशन पसंद आया होगा और thank you Asif, thank you Anuj and thank you everyone guys जिन्होंने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया एंड तक। तो सबके लिए तालियां हो जाए अनुज, आसिफ और जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया, वेरी गुड गाइस। तो मिलते हैं दोस्तों अब हमारा शाम जो शाम वाला जो सेशन होगा उस वो मेरा छह बजे होगा। शाम वाला जो सेशन होगा छह बजे होगा अनअकैडमी लर्नर ऐप पे, तो आप इसे जरूर ज्वाइन कर लेना, जहां पर हम पावर बैंक के एम सी क्यू करेंगे, ठीक है। पावर बैंक एम सी क्यू करेंगे जो पूरी की पूरी तरीके से आपके बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस के एम सी क्यू होते हैं। क्लियर है गाइस? चलिए मिलते हैं दोस्तों, बाय, टेक केयर और चैनल को लाइक कर देना।